असलाम अलेकुम डिया पैरेंट्स और चुल्डन आज हम क्लास यूके जी केल इंग्रिश बढ़ने जा रहे हैं आज का पेज नंबर है थर्टी है है हम सी पार से स्टार्ट करेंगे चैनल और यहां पर इनके नाम दिये गैए हैं और यहां पर इनके पिक्टीर आपको इनको मैच करने okay क्रैब तो आपको क्रैब ढूणना ऐसमें इंद्रेन आपको मैच करना और ग्रैप्ज brick tree ओके तो इसी तरह आपको worksheet भी बनाया है मैंने इस तरह से आपको लिखना है यह आपका worksheet है match the picture with your name आपको picture को इसके नाम के साथ जोड़ना है यह क्या है यह जाडू है जाडू को इंगलिश में क्या बोलते हैं broom तो broom drum drum कहाँ पे है यह grill and bread ओके यह आपके लिए वोक्षीट है then next है D part take the picture with take the picture which begin with the given sound आपको tick करना है दिये गए pictures में जो sound आपको यहाँ पे दिये गए है उसको सर्च करके आपको उसको tick करना है okay for example मैंने यहाँ पे आप लोगों के लिए करके दिया है यह kr है तो आपको kr से इसमें words ढूने है वो words वो picture का नाम जो kr से शुरू होता है आपको उसको tick करना है okay तो kr से क्या शुरू होता है kr से crow okay मैं आपको जली-जली समझा रही हूँ okay kr से crow kr से क्या होता है crow तो हमें kg करना है यह prince है तो kr से prince नहीं होता है यह dragon है तो kr से dragon नहीं होता है ok तो kr से crow draw draw से आपको search करना है कि कौन सा picture का नाम draw से शुरू होता है तो draw से drum okay तो आपको इसको सरकल करना है जो लेटर्स डबल ए है यहां पर जिस वर्ड्स में तो आपको इसको सरकल करना है तो आपको इसमें डबल ए को सरकल करना है ब्रीज तो डबल ए को सरकल करना है ग्रीप डबल ए को सरकल करना है ओके तन नेक्स्ट है एफ पार्ट फिल इन दा बॉक्सिस टू दा टू नेम दी पिक्चर्स ओके आपको यहां पर कुछ पिक्चर्स दे गए हैं और आपको यहां वर्ड है आपको इसको complete करना है यह incomplete है न तो आपको complete करना है ओके तो आपको picture को देखना है and then आपको इसके नाम लिखने है this is aam यह क्या है aam a r m aam okay crow यह क्या है crow c r o w crow t r truck okay t r u c k truck okay then next है p r prince यह क्या है prince p r i n c e okay prince okay next है हमारा g part remove the first letter from the name of each picture and make a new word आपको remove करना है पहले पहला जो लेटर है इनसे यह जो जिस इसका नाम आपको लिखना है तो आपको इसमें से for example यह grain है grain okay इसको क्या बोलते हैं जैन्ने को क्या बोलते है ग्रेट okay तो यह grain है तो आपको minus g यहाँ पर minus g लगा है तो आपको इसमें g आपको minus करना है okay तो g minus करके आपको क्या बन जाता है इसमें से आपको एक नाया वर्ड बन जाता है, अगर इसमें से यह वज ऑगई तो या बन जाता है, रें, रेंक इसमें से आपको इसमें के तो आपको गई un Curve तो यह आपके लिए एक एक उसप्नाइट ए बेहरे एक एक एग्सराइज दिया है जो आपको थोटवा सब different type का आपको words बनाने का एक idea दे रहा आपको next है rain तो यहां पे जो आपको words आ रहे हैं वो same आ रहे हैं यहां पर भी rain है यहां पर भी rain है ओके यहां पर भी क्या है rain यानि बारिश तो इसका नाम क्या है चैने को क्या बोलते हैं Grain, क्या बोलते हैं, G, R, A, I, N, Grain, तो इसमें से हम अगर G को माइनस करेंगे, तो क्या बन जाता है, Rain, ओके, जस्ट आपको एक आइडिया दे रहा है, तो इससे क्या बोलते है, Train, D, R, A, I, N, Train, ओके, अगर इसमें से हम, इसमें माइनस D लगाएंगे, तो अगर हम इसमें से Rain, बन जाएगा, फिर से क्या बन जाएगा, Rain, बन जाएगा, ओके, यह आपको समझ में आया, यह वाला, Then, H part है, Look and Tick the Correct Action Words, आपको इस पिक्चर को देखना है, and then, जो भी एक्चर कर रहे हैं, आपको उसको टिक करना है, यहाँ पे आपको इसके words भी दिये गए हैं, ओके, Grab, यानि किस चीज़ को पकटना, Grace, यानि Grace चाराना, जैसे कि हम भीट बगरियों को चाराते हैं, उसी तर से चाराना, ओके, तो यह क्या खा रहा है, यह घास खा रहा है, तो कोई इसको चारा रहा है, तो, क्रैब यानि पकडना, लेकिन यह यह रॉंग एक्चिन है, तो हम इसमें किस को टिक करेंगे, Grace को, then, यह जो लटकी है, यह क्या कर रहे है, यह ड्रिंक कर रहे है, यह ड्रि Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh